हेलो प्रेंट्स अनिताज गेलक्सी में आपका स्वाधत है आज यहां मैं लखनव नर्सरी आई है तो यह मैं आपको दिखाते हूं इनके पास बाहर से ही शुरू है बाहर से प्लांटर्स लगे हुएं काफी अलग-अलग तरह के मिट्टी के भी प्लांटर्स हैं सेमेंटिड के भी हैं और प्लास्टिक के भी हैं और नर्सरी में देखी यह प्लांट्स की भी काफी सारी वराइटीज है इसमें लेंटाना है यह छोटा वाला ड्वार्फ वाला जो लेंटाना होता है वो वाला प्लांट है लेंटाना यह डेड़ सो रुपे का बता रहे हैं और यहां बुगनवीलिया के भी कई कलर में हैं, प्लांट्स, इनके पास अलेमेंडा भी हैं, और कई वेराइटीज हैं, अलग-अलग प्लांट्स की, तो इस तरह से अडेनियम भी हैं, नर्सरी में तो किसी में भी चले जाएं, जरूर कुछ ना कुछ पसंद आई ही जाता है, और बिन में हर साइज के हैं, अलग-अलग छोटे भी हैं, बड़े भी हैं, प्लास्टिक के प्लांटर्स में भी इनके पास अच्छी क्वालिटी है, यहां पर गमलो के स्टैंड भी हैं, जो लोहे के होते हैं, वो भी हैं यहां पर, यह प्लास्टिक के पॉट्स हैं, जो अच्छे ह यहां पर अरग अलग तरह के यह सेरैमिक पॉर्च को तक बी हैं हैं पर अलग अलग तरह के सीड्स यह नीचे भी रखे हुए हैं सीड्स इंडोर प्लांट्स का भी कुछ कलेक्शन है इनके पास यह वेरिगेटिड जेड प्लांट है यह सब जो रखे हुए हैं और यहां पर इनके पास यह इंडोर प्लांट्स की भी काफी वेराइटी है यहां सब लगे हुए हैं और इधर ये cactus की varieties हैं यहां पर cactus भी कई तरह के हैं और नीचे इसमें indoor plants है सारे कि देखें ये cactus है और ये एग लो निमा है इसको ये 250 रुपे का बता रहे हैं छोटे ही planted है और ये pot में हैं नीचे यहां पर रखे वे अग लो निमा के कुछ वेराइटीज हैं नीचे में रखी हुई हैं ये स्नेक प्लांट की भी कुछ एक वेराइटीज हैं और इधर ये बड़े-बड़े प्लांट्स जो होते है ना जिसे नीम का है आम का प्लांट है इस तरह के प्लांट्स है यहां पर और उसमें जिस तरह के लेना चाहें वो ले सकते हैं इस तरह के ही बड़े-बड़े प्लांट्स है इस तरफ तो और इस से आगे फिर अब इनके पास पाम की वेराइटीज हैं और अब यह आगे वे दूसरे plants भी है क्रोटन की भी कुछ रूराइटीग सायर के पास और वे plants भी ठीक है लिए गोट्रें 50 फूराइटी गढ्साफ़ हैं यहां पर यह चोटे वाले जो इधर ये डिफिन बेकिया के हैं कुछ वराइटी अलग अलग वराइटी हैं कुछ लाइट कलर वाली है कुछ डार्क ग्रीन कलर वाली है तो वह अलग अलग टाइप के हैं वहां पर नर्सरी में प्लांट्स तो लगबग एक टाइप के ही होते हैं, कुछ एक में कुछ रेयर होते हैं प्लांट्स और वरना कॉमन प्लांट्स तो सब एक जैसे ही होते हैं, बस रेट्स का होता है, उनमें रेट्स किसी में जादा हैं, किसी में कम हैं, अदर्वाइस वेराइटी तो वही होती है सेम यहां पर ये जेड के काफ़ी सारे प्लांट है यह पूरा एरिया चेड प्लांट से ही रखे हुएं इसमें और इधर जो है सेंसी वेरिया है छोटे ड्वार्फ वाले भी है और जो लंबी पत्ती वाले होते हैं उस ट्राइप के भी है अलग-अलग वेराइटी के भी है गार्णिंग से रेलेटेड जो भी समान है वो अधिकतर समान यहां पर सब मिल रहा है इनके पास सब चीज़ है इनके पास और्गैनिक, कैमिकल, सब फर्टिलाइजर भी है और टूल भी जो गार्णिंग में यूज होते हैं वो भी है इनके पास यहाँ पर इनके पास dirig ली का भी प्लांट है यहाँ डूओ यूर्व संसिवेडिया की अलग अलग विराइटी इमें इधर कैक्टस की भी काफी विराइटीज हैं यहाँ पर अलग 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 कर रहे के कैक्टस है देखिए कितने सुंदर लग रहे हैं एक एक्टस, महुती सुंदर है, जीजी प्लांट भी है यहां पर इनके पास, यह देखिए अलग-अलग कितने सुंदर लग रहे हैं एक एक्टस, यह ड्वार्फ सिंगोनियम है, सिंगोनियम भी अलग-अलग वराइटी के हैं, पिंक सि यहां पर कुछ succulents भी हैं लेकिन उनको अभी गर्मी में तो लेना ठीक नहीं है succulents समेशा सरदी के ये टाइम में ही लेना चाहिए गर्मियों में उनको survive करना मुश्किल हो जाता है और winter में तो अच्छे से अराम से चल जाते हैं यहां पर यह फाइकस के बोंसाई हैं यह अलग अलग टाइप के बना रखे हैं इन्होंने यह सभी फाइकस के बोंसाई हैं और कई कई साल पुराने हैं तो इनका स्टेम भी बहुत अच्छा है काफी बड़ा है यहां पर यह फर्ण की छोटी वाली वराइटी है और यह लिपस्टिक एगलो नीमा के प्लांट्स हैं यह भी पॉट में ही है इनके पास फ्रेंड्स यहां से मैंने क्या पर्चेज किया वो मैं आपको अगली वीडियो में दिखाऊंगी क्योंकि अभी वीडियो ज्यादा लं भीयड वीडियो पास लिए राइटी हैं पर दिखाऊए जादी हैं यह वीडियो प्वाले वीडियो शहां प्राइटी हैं तो टॉट जाएग्स टॉटी हैं अँट है इस दुट